और रिव्यू
आपने कुछ वहां पे बदतमीजी की थी, ऐसा आदेश में लिखा हुआ है। आप तो कानून बताओ मेरे को, कोर्ट में खड़े हैं यार। आपने किस प्रावधान में आप मुकदमा हार जाने के बाद उसी कोर्ट में दोबारा दरखास्त लगाई? हो गया सर, कानून बताइए मुझे, कैपेसिटी नहीं चाहिए, मुझे कैपेसिटी नहीं चाहिए, मैंने आपका लोकस नहीं पूछा है और आज आप अच्छे से बहस कर रहे हैं सर।
संविधान के आर्टिकल तीन सौ ग्यारह
रिकॉर्ड आ गया जी, बताएं।
माननीय न्यायालय, इस केस में पिछले बार की हियरिंग में, पिछले बार के हियरिंग में जो है central government industrial tribunal cum labour court Jabalpur से रिकॉर्ड मंगाया गया था।
हम्म हम्म आ गया।
तो उस केस में हमारे वहाँ जो मैं पिटीशन दिया था उसको डिसमिस कर दिया गया है।
किस आधार पे?
कोई भी आधार, केस को रजिस्टर भी नहीं किया गया, न पार्टी को बुलाया गया, ऐसा
हम्म
वो डिसमिसल आर्डर उनका है पेज थर्टी टू पर।
दिखाना सर। पार्टी को नहीं बुलाया गया, नोटिस नहीं जारी किया गया।
नहीं बुलाया गया, नहीं, और केस भी रजिस्टर नहीं
एक सेकंड मेरे भाई, मैनेजमेंट तो आया था। मैं, मैं, क्या नहीं आया था यार, क्या बात कर रहे हो?
नहीं आया था सर। सर ये जो केस नंबर दिया गया है, ये हमारा केस भी रजिस्टर,
आपकी आपकी जो भी सोच होगी वो आप, आप अपने पास रखिए। कानून के जब कोर्ट में खड़े हैं तो कानूनी रूप से बात कीजिए। मैनेजमेंट की तरफ से वकील साहब आए थे,
माननीय न्यायालय इस, इस पिटीशन में मेरा केस भी रजिस्टर नहीं किया गया था। ये जो ये रिकॉर्ड, ये जो हमारे,
रिकॉर्ड के हिसाब से आपका क्या, एक मिनट, छोटे लाल शाह जी हैं आप, आपका केस नंबर क्या है?
हाँ
दस बटा सत्रह।
हाँ वो पुराना केस था सर,
तो आप किस केस की बहस कर रहे हैं?
ये इस केस को रजिस्टर ही नहीं किया गया था।
आप कौन से केस की बहस करने वाले हैं?
हमारा वहाँ पर जो है
अरे भाई, आपने जो केस नंबर अपनी पिटीशन में लिखा है वही केस की फाइल मेरे पास है। रिकॉर्ड उसी केस का आया है जिस केस का नंबर आपने अपनी पिटीशन में लिखा हुआ है। पेज नंबर पांच पे आइए, तो कौन सा पुराना केस आ गया?
ये पुराना के, केस है।
हमें क्या करना है? आपने जिस आपने जिस केस के बारे में पिटीशन लगाई है वो रिकॉर्ड मेरे पास है, उस केस में बहस करें।
माननीय न्यायालय, माननीय न्यायालय में एक पिटीशन दिया था वहाँ पर, डेटेड इसमें लिखा है
किस तारीख को दिया था
चौदह बारह बाईस को दिया था, पेज, पेज सत्रह से छब्बीस तक,
वो कौन सा है भाई? चौदह बारह बाईस पी टू।
पी टू,
ये किस प्रावधान में दी थी?
ये फ्रेश पिटीशन में दिया था।
फ्रेश पिटीशन कैसे लग सकती है? एक पिटीशन जब आपकी चल रही थी तो आपकी फ्रेश पिटीशन कैसे लग सकती?
नहीं, वो वो डिसमिस हो गया था,
कब डिसमिस हुआ था?
वो डिसमिस हुआ था
हम्म,
सत्रह दस बाईस को, केस नंबर, हाँ
सत्रह दस बाईस को। वो आदेश कहाँ है सत्रह दस बाईस का?
वो आदेश है बारह से सोलह तक में है पेज नंबर।
हम्म, बारह से सोलह, सत्रह दस बाईस को आपका खारिज हो गया। फिर आपने ये पी टू में क्या लगा दिया था?
में मैं फ्रेश पिटीशन लगाया था।
फ्रेश पिटीशन कैसे लग सकती है?
और रिव्यू पिटीशन मान करके
आपने कुछ बदतमीजी की थी ऐसा आदेश में लिखा हुआ है, लिखा हुआ है।
नहीं, मैंने नहीं।
लेबर कोर्ट ने अपने आदेश में लिखा है कि आपने ये ये चीजें बदतमीजियां की हैं वहां पर। चलिए ठीक है सर, आपकी मर्जी है। आपने ये जो पी टू की दरखास्त लगाई किस, किस, अ, प्रावधान में लगाई थी?
इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट में जो है
किस प्रावधान में लगाई थी?
शेड्यूल में ही इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट में
किस प्रावधान में लगाई थी? शेड्यूल में कौन
इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट 1947
सेक्शन बताइए।
सेक्शन नहीं दिया गया था।
आपको सेक्शन नहीं मालूम,
नहीं, सेक्शन नहीं लिखे थे हम, शेड्यूल शेड्यूल में ही केस जाते हैं वहाँ पर।
आज बताइए ना। अरे तो किताब ले लीजिए, कौन से में गया था बताओ,
उसमें शेड्यूल का कोई नाम नहीं था, कई उसमें कई इश्यूज थे, इसलिए
हमें नहीं मालूम है। एक आदेश पारित हो चुका था तो आप किस प्रावधान में दोबारा दरखास्त लगा सकते थे वहां पे? और जब कोर्ट ने आपसे पूछा तो लेबर कोर्ट के सामने आपने बदतमीजियां की हैं, ऐसा आदेश में लिखा हुआ है।
मैं इसको इस पिटीशन को इस कैपेसिटी से लगाया था।
किस कैपेसिटी में लगाए थे?
I above named petitioner submit as under in the capacity of active responsible in unpaid unpaid member of the.
अरे छोड़िए साहब, अपने सर्टि-, अपने आप को सर्टिफिकेट वहां से हार गए थे तो किस प्रावधान के तहत आप दोबारा वहां चले गए थे?
दोबारा मैं इस प्रावधान के अंतर्गत गया कि मैं लॉफुल एंड लीगल इंक्वायरी का कमेटी का मेंबर हूं मैं, उस कैपेसिटी उस कैपेसिटी उस कैपेसिटी से मैं गया था।
कुछ भी हो, अगर आपको उस आदेश, उस आदेश से आपको संतुष्टि नहीं थी तो आपने उसकी अपील क्यों नहीं की? आप वहां पे किस प्रावधान में दोबारा गए और फिर वहां किस, किस प्रावधान में बदतमीजियां कर रहे थे, ऐसा आदेश लिख रखा है कोर्ट ने।
उसमें मैं बदतमीजी कुछ नहीं किया था।
पता नहीं कोर्ट ने लिखा, मैंने, मैं थोड़े था वहां पे।
तो
और आज आप अच्छे से बहस कर रहे हैं सर। कोर्ट ने लिखा है कि न्यायालय है कि फलाना है कि ढमका है, ऐसा ऐसा कुछ बोला है आपने, राइट? कोई बात नहीं, आप तो कानून बताओ मेरे को, कोर्ट में खड़े हैं आप।
मैं
आपने किस प्रावधान में आप मुकदमा हार जाने के बाद उसी कोर्ट में दोबारा दरखास्त लगाई?
मेरी कैपेसिटी है कि मैं legal and lawful inquiry committee का मेंबर हूँ, उस कैपेसिटी से मैं लगाया हूँ।
आप किसी का भी मेंबर रहे हैं, किसी प्रावधान में तो लगेगी कि आप अपनी मर्जी से कहीं पर भी लगाएंगे।
अब इंक्वायरी कमेटी प्रावधान है संविधान का आर्टिकल 311, संविधान का आर्टिकल 311 के अंतर्गत मैं नहीं रखता हूँ।
Whatever it is, sorry sir, सुन लिया, सुन लिया मैंने, सुन, सुन लिया, सुन लिया मैंने। आपसे जब आईडी एक्ट का सेक्शन पूछ रहा हूं, नहीं बता रहे हैं आप, मैं क्या करूं?
हमारी कैपेसिटी है
हो गया सर, कानून बताइए, मुझे कैपेसिटी नहीं चाहिए, मुझे कैपेसिटी नहीं चाहिए।
संविधान के आर्टिकल तीन सौ ग्यारह
मैंने आपका लोकस नहीं पूछा है, मैंने आवेदन पेश करने के अधिकारों के बारे में बात नहीं की है। आप अपने अधिकारों की बात मत कीजिए। आपसे पूछा किस प्रावधान में लगाया है, मैंने ये नहीं कहा कि आपको आवेदन लगाने का अधिकार नहीं था। मैंने आपसे पूछा है कि आपने किस प्रावधान में लगाया है। एक बार जब आप हार गए थे तब आपने किस प्रावधान में दोबारा लगा दिया उसी कोर्ट
अंडर शेड्यूल ही केस केसेस जाती है।
है?
हमारा भी केस अंडर शेड्यूल ही गया था वहाँ।
अच्छा हो गया सर, मैं खुद देख लूं, मैं देख लूं, मैं देख लूंगा सर, मैं देख लूंगा। मुझे अगर लगेगा कि आपका कोई प्रावधान के अंदर ठीक लगाया था तो फिर हम करेंगे, और अगर आपको कोई अधिकार नहीं था दोबारा लगाने का तो फिर देखते हैं सर। चलो।
Item number 28, Sri Kashim Ali.
Today we filed a reply, my lord.